Yes students, in last lecture we discussed about rank of matrix by using determinant method. Now in this lecture we are going to discuss about rank of matrix by using elementary row transformation method. यह method rank find out करन दे लई बाँत एजी हते हरिक matrix थे अप्लिकेबल है. जिस तरह के अपने last lecture दे विच कल किती सी की rank of matrix find out करन दे लई determinant method जदो use कर दे हैं, then matrix है जड़ी वो square order दे विच होने चाहिए है. जे matrix square order दे विच नहीं हैगी, then firstly we have to find its largest order possible square order minors. जिस तरह कुछ students दे queries से गियां कि 3 x 4 दे जे कोई matrix है, उदा determinant के दा find out कर साकते हैं. So 3 x 4 दी matrix है जड़ी होदे विच स्केर order, तो 3 x 3 दी order तो 1 column ज्यादा है, 3 x 4 दी matrix दे विच. Then firstly, जे होदे कोई 4 rows सिगें, तिन rows सिगें, 4 columns सिगें, then 4 columns दे विच हो turn by turn आपान एक-एक column delete कर दे होए होदे, फर्स्ट कॉल्म देलीट करांगे, तो फर्स्ट 3 x 3 दा माइनर आएगा, एसे तरीक के नाएगा, एक-एक column delete कर दे होदे, फोले 3 x 3 दे चार माइनर आजाणगे. Then ओना चारो माइनर्स दापान देटर्मिनेंट फाइंड़ी होदे क्रांगे, क्योंकि ओन स्केर order देने, Using Elementary Row Transformation principles method, ये method हर तरा दी matrix घुपर applicable है, इअ इयो रेक्टांगुलर है, इचारा धुरी डी matrix है, So बहुत easy method है, थोड़ा जया Elementary Row Transformation दे होधन समझन दी होडा है, ये method ह्याँ काफी only stream-ed Tous chapters दे भिच भी कम आएगा, जिस तरह के एगन वेलिउस दे विच लीनियर इंडीपेंदेंडेंस या लीनियर डिपेंडेंस दे टॉपिक दे विच ठीक है इनुको काफी त्यानल समझे ना इस मैथर नू अपलाई करन तो पहला आपा देख देया कि कोई मेट्रिक्स है ओदे विच फिस्ट स्टेप दे विच किया है उस मेट्रिक्स दियां फिस्ट रो दा फिस्ट एलिमेंट देख दियां कि वो जीरो है या नॉन जीरो है firstly from the given matrix we have to check first diagonal element मैं मार की था A11 first diagonal element पहली रो दा पहला element A11 कि वो नॉन जीरो है जे था नॉन जीरो है इन सम प्रॉब्लम्स दे विच की होंदा है कि A11 जीरो एलिमेंट देता प्या होंदा then firstly आपनो की करना पाएगा कि following rows नू following मतलबो तो नीचे वाड़ियां कोई भी rows नू R2, R3, R4, Z या भी according problem दे विच रोज देती हैं या नहीं नू R1 दे नल इंटर्चेंज करना है अपा प्रेश सिंबल यूज करांगे इंटर्चेंज करांगे कि कोई भी following row अकॉर्डिंग टू क्यों इंटर्चेंज करांगे जिड़ा भी कोई जिस row दा फस्स्ट एलिमेंट नॉन जिरो आ तुसी ओस नॉन जिरो फस्ट एलिमेंट वाली किसे भी row नू इंटर्चेंज कर सकते हैं ज्यादा बेटर रहेगा कि जे किसे फॉलुइंग रो देवेच फस्स्ट एलिमेंट आजेटा वन यह डन ओ रो नू इंटर्चेंज कर लगा जे वन नहीं है दन अपका किसे भी नॉन जीरो एलिमेंट वाडी फॉलिंग रो नू आर वन लें इंटर्चेंज कर लगा ड़ना तना सब्तो पिला स्टेप किया इस वन वन जीरो है धन किसे फॉल्विंग रोज नू जी दा फॉस्ट एलिमेंट नौन जीरो हा उन्हों इंटर्चेंज करांगे सो नाव वी अर गूंग तो स्टेप टू वन ए वन वन इस नौन जीरो होन दी गल करांगे कुछ को स्पेशल सम्ज होनगे अपा उना बारे बात देविच डिस्स कर देया है पहला हम पाई मैथड सिख लए है जीना देविच की हुंदा के इसे टॉपिक देविच टॉपिक काफी ज्यादा है तो एक लेक्चर देविच आपा इनू फिनिश नहीं करांगे जी देविच रोगत एक कॉलम ट्रा दो में ट्रांस्फर्मेशन लगा मांगे तो नेक्स लेक्चर देविच अगल करांगे मैं थोड़ा एस मैथब नूँ ज्यादा प्रेफर करूंगा कि दुसी हैसे नहीं आले चेप्टर्स देविच तो अनू कोई किसे तरहां दी समस्य जैना होवे एसली अपाउनना समस नूँ भी स्वालोव कर सकिये बिकास इलिमेंटरी सिर्फ रोगत्रांस्वर्मेशन लगाणवळा प्रसेस काफी फॉलंग चैप्टर्स देविच काम आएगा अप्टू अपने अपने अगन वेल्यू एगन वेल्यू एगन वेक्टर्स देविच सु थ्री फोर चेप्टर्स ने एसे मेथड दे रहीं सौलोब होनगे साम सु एसे मेथड नो इजी रहुगा कि तूसे यह नो फॉलो करें सु स्टेप टू देविच आ चुके आपा हुणे अपना ए वन वन जेड़ा फस्ट रू दा फस्ट अलिमेंट नो नो बन चुके यह नौ आपा हैस ए वन वन बनोना जेड़ा भी यह थे नो जुगा ते वन बना वांगे बाइ यूजिंग सूटेबल एलिमेंट ना डिवाइड करके मैं थे सूटेबल एलिमेंट कह रहे हैं यहां क्योंकि जड़ा भी यह थे अपने कोड़े फस्ट रू दे फस्ट एलिमेंट दे विच यह यह फॉर एक्जमपल जे 7 अदा 7 ते डिवाइड करांगे 3 यह था 3 त नों इंट्रेज़ करलांगे उन्हें थे दो सब केस बनगे एसे गल नों कंटिन्यू करदे हुए के ए वनवन नों बनों दे लई अपम फस्ट रो नों ए वनवन ना डिवाइड करना यह जे निचे किसे रो दे विच वन एलिमेंट अपीर हो रहा फस्ट एलिमेंट वान अ कि वन बना나हें धैडेटमेंज जेडी कल में एसे एक स्टेप वन दे विच डिस्कुस कीते सी कि यह एक से फॉल्ल ओइंग और यह वं धिज दू यह करना तोड़ाह से केका डिकार केका व्म स्ट रोबक्रांण इमेंट वान नमरियंच एज़न लेंगे recurrent किए हुए करने जेड़ा कि अपनों अगे calculation दे विच बार-बार LCM गेरा लेन दे विच थोड़ा calculation lengthy बनेगी so calculation थोड़ा easy यते fast करन दे लेए अपना एही दिखांगे कि ए first element जेड़ा हुना अपने कोड़े non zero हा जे उदे नीचे किसी रोधे कोड़े विच one है ता अपा उस रोधे कोड़े वी one नहीं हैगा then अपने कोड़े एही अप्रेशन लगाना पाएगा कि अपना आर वान नूँ अपने element a11 ना डिवाइड करांगे एथ एवी clear कर लिया जावे कि जे a11 already one है मतलग कि unity element है then अपनों इस second step लगाना दी कोई लोगो लोड नहीं हैगी क्योंकि अपना इस second step दे विच एही purpose है कि अपना a11 नूँ unit element unity element one बणा लेगे जे already one है then ना किसे रो ना इंटरजेंज करन दी लोड है ना ही अपना first row नू a11 ते डिवाइड करांगे तो इसे तिन तरानिया बिसिकल लिगलना हो गया कि जे a11 already one है then अपना step two लगावाँ गई नी जे a11 non zero है उदे below किसे रो दे कोड़े one है then अप उस रो नू r1 नाल इंटरजेंज करलांगे थर्ड थेंक किया है कि जे a11 non zero है उदे नीचे किसे रो दे कोड़े one नहीं हैगा then अपना divide करांगे r1 नू a11 नाल तो r1 पहली रो नू a11 नाल जो दो divide करांगे ता जेड़ा first element सीगा a11 ओ a11 ते divide होके किनना बण गया one बक्की ए सरो दे सारे elements नू अप आ 11 ते divide करांगे जित्थे किते a11 following elements नू नाल दे elements नू उपर numerator ते divide करदा completely divide करदा then नो ही रख दांगे अधर्वाइज दिनॉमिनेटर देवेच उनू असे तरीके नाल पीर हुंदा रहना दांगे ठीक है जी तो next a step हो गया अपना a22 element become a11 elements becomes 1 so now we are solving the third step after making 1 at place of a11 ये पहले दोनो steps तो बाद ही गल हो रही है कि जदो अपा a11 नॉ 90 भी बना लेया now we have to make all elements 0 below a11 क्योंके हूँ a11 element 1 बन चुक्या ता हूँ अपने एस 1 दे नीचे वढ़िया रोज देवेच फस्ट-फस्ट elements ने जड़ी हरेक रोव दे उनना नू अपने की बनोना 0 by using elementary row transformation methods so दोबारा तो मैं अथे तो अनो clear करवादा के now a11 becomes 1 now we have to make all entries 0 below a11 for this purpose we have to consider r1 as private row यहनों कई वार अपा की रो भी कह दने है private row की रो ताके एस रो दे कोड़े कोई की है यह अपनिया following rows दे विच जड़ी भी problem आ उनों solve कर दी जाएगी because अपना main purpose की है कि अपने matrix नो identity form दे विच लेके जा रहे हैं ओदे number of linear independent rows find out कर दे जा रहे हैं जिडिया 0 rows होण गया अपने अपड़े वेनिश होण गया बाक्की बाच दियां किया गया number of linear independent rows दे ननों अप दबारा तो आउना अले lectures दिस्स करांगे कि number of linear independent vectors की ने इसे method रही है आप आउवी कम follow करांगे so इसलिए मैं तो अनों कह रहे हैं कि इस method नों काफी ते अनल समझो इत्थे अपने कुले अपरेशन नहीं लगा होण लागी जाना कि maximum कई बच्चेयां दया कि अंदा नों पुष्च दियां कि method किस तरा follow करदा हो न इस तरह दे रिव्यूज हुन दया कि की रो कंसिडर करांगे जदो आपा फस्ट स्टेप दे विच्चा फस्ट रो दे उत्ते element आपा अपरेशन लगा रहे हैं ता इत्थे अपा फस्ट रो दे उत्ते कोई उप्रेशन नहीं लगा मांगे इसले इनू पाइवट रो या की रो क्या गया एक की है एक बग्की करके एड या सब्ट्रेक्ट करांगे त्यां देओ इस गल्लो तो डपेल लाओंगे इस टॉपिक दे विच काफी कम कीता होया सो मैं दुबारा तो कलीर करवा रहे हां कि फस्ट रो दे उपर आपा कोई उप्रेशन नहीं लगा मांगे विकाउज ए बन बन अपना बन चुक अल्रडी जीरो हा हां जे सेकंड रो दे विच कोई एलिमेंट पे या जे 3 पे या देन उत्थे 0 केमें बनेगा जदो आप उस 3 दे विचो 3 माइनस करांगे ओ ही उपरेशन बन जाएगा कि फस्ट रो नू 3 नल मल्टिप्लाई करो सेकंड रो दे विचो 3 माइनस कर दो अपर कि उन्दा कई स्टूडेंट्स दा प्रोसेस बिल्कुल सही हुन्दा बटो उपरेशन लिखन दे विच्छ सही तरी के नल नहीं लिखे दे जीदी वजा करना हों दे साम दे मार्क्स कैंसल हो जान दे नहीं या साम नू सौलो करन दे विच्छ करने विच काफी प्राब्लम् करन दे लोड़ा उत्री कौन देगा फर्स्ट रो बिकॉज अपने वन ही ऐसे परपस लें बनाया थी ताके सूटेबल एलिमेंट जन्रेट किता जा सके मल्टिप्लाइ करन तो बाद ठीक है कई मेथे जिनना दे विच आपाओ थे वान नहीं बनांदे डिरेक्टली सॉलो कर नहीं दा कि मैणस 7 दी जगा थे जदो अपने माइनस 7 दे विच प्लस करांगे 7 धना पड़ बन जेगी ताहुन एस एच dirow राइट कर दे आर्टीकॉल्स टू एत्थे माइनस 7 है ताहां प्लस करांगे आर्टू इकॉल्स टू और टू प्लस किन्नेना मल्टिप्लाइ करने तो इते माइनस करांगे, जे वो element तो अड़ा negative है, तो इते अपा plus अदा symbol लगा माँगे, ठीक है एसे तरीके ना third row देविचे, fourth row देविचे, फोर्थ रो देविचे, अपाने first elements की बना लड़ने है, zero बना लड़ने है, so generally अपा गळल करांगे, कि first row है, जड़ी वो private row है, की row है, उन्हों अपा suitable element ना multiply करांगे, बाकी rows देविचे add या subtract करांगे, according to condition, जे वो रो पहला ही negative symbol वाड़ी है, पहला element negative है, तो अपा इते add करांगे, जे वो देविचे positive element पहा, तो माइनस करांगे, इस step नो दबारा दबारा पसा आनल समझ के अग्ये solve करना, तो से काफी students दिया थे मैं, तो उन्हों पहला दसे है mistake हुं दी है, वो इसे वज़ा कारणनों दिया के बिना चंगे दरी के आनल समझे हो, सामनों directly solve करना, start कर देआ, सो इस step नो त्या अननल समझ लेओ के first row दे उपर operation नहीं लगना, या जिस row दे विच, already zero पहा है, वन वन दे बिलो दे नीचे, वन दे बिलो, ता उत्थे भी अपने ओस row दे भी operation नहीं लगना, सिर्फ ओस row दे उपर operation लगना, जी दे विच first element नोन जीरू है, ओ operation कित्दा कम करेगा, ओस row दे विच, अपा R1 नो किसे suitable element ना, जीट element हो थे पया, ओसे element ना multiply करांगे, add या subtract करांगे, ओदे symbol दे according, हांधी next step अपने कोड़े हा, now we have to check A22 element, हुन अपा second step दे आ चुके है, जो step अपने A11 दे लगाया सी, similarly हो ही अपने हुन A22 दे पर लगाया, हुन A22 की चीज है second diagonal element, दूसरी row दा दूसरा element, के ओ नोन जीरू है, या 0 है, सेम हो ही step, जो मैं अपने पहला देख्या सीगा, पहले step दे विच गल किती सीगी, के J A11 0 है, ता होदी योगा दे नोन जीरू पनो ना, नीचे वाड़ी की जीरू सी ता पा step 2 होते है सी, similarly ही अपना हुन A22 दे लगाया, के J A22 0 है, J A22 element आजे डा अपना, ओ 0 है, then we have to interchange any following row, जेडी भी following नीचे वाड़ी रो, R3, R4 या सामदे विच जेडी यां भी R2 दे नीचे रोज पें जाने, उनननों R2 ना इंटरचेंज करांगे, की दे नाल जीदे विच A22 दे नीचे नॉन जीरू element है, ताके A22 दे जगा ते नॉन जीरू element आजबे, एथे भी हो step दाते आन रख्यों, के A22 element J 0 है, तो ओधे नीचे जडियां भी रोज ने R3 या R4 है, अपना ओस रोज नू ए R2 ना इंटरचेंज करना, जीदे विच A22 दे बिलो न जीरू element है, जे कोई 0 element वाली रोज नॉन इंटरचेंज कर सकते, क्योंके फिर ता प्राब्लम होते दियो थे खडिया, अपना पर्पस था है कि A22 दे जगा ते नॉन जीरू element बान जावे, तो इत्थे भी एडवाईस है है कि A22 दे नीचे J किसे ए रोज दे वेच वान पया इधना अधिक एग्जांपल अपा देवाँगे लास्ट थे, इस टॉपिक बाद, सो उत्थों तो अनू काफी हल्प मिलेगी कि इस एलिमेंटर रोज ट्रांस्फरमेशन में थे रही के में इस वाल बाउट करना, सिर्फ ताइयों करना, जे A22 की होवे, जीरू हुए इत्थे या दिखो, स्पेशल केस जड़ी में उपरगल किती है अपाने, थे आनल दिखो किया, कि जे A22 जीरू है, and all elements below A22 are 0, कई स्पेशल केस देविचे, स्पेशल साम्स देविचे, प्राबलम हुन दे या, कि A22 जीरू हा, पानू नौन जीरू बढ़ाना जाने या, बेचे A22 दे भिलो ते जड़े भी elements ने, मतलों 3rd row दा 2nd element, 4th row दा 2nd element, जिन्धी या भी rows ने, उनना दे 2nd element नो स्पेशल करना, जेहो 9 जिरू ने, तो अनो आर टो टोनल इंटरյाने करांगे, बट जेहो जारे धे सारी 0 हूँन, दैन अपान ओ जेहरो देशल ऐड़े ठीक है ता हुनम अपा ए टू थ्री नू ए टू टू एलिमेंट वांग ट्रीट करांगे सेकंड डाइगनल एलिमेंट मानने के चलांगे फेर अपा उत्थे की करांगे के ए टू थ्री एलिमेंट आ जड़ा एक कदों लोड पैणिया में दबारा दास देना जदों ए टू विच जीरू है ता अपा ए टू टू तो राइट वाड़ा जड़ा एलिमेंट हा मतलग दूसरी रोधा थर्ड एलिमेंट हा ए टू थ्री ओनू ए टू टू सेकंड डाइगनल एलिमेंट समझ के ट्रीट करांगे जो जो स्टेप्स अपाने ए टू टू बारे पड़े ने ओ ही अपा हन एटू टू ट्री ओपर कंट्रीव करांगे मेनिग मेरे कैन्दा किया है के फिर ओस केस दे विच आपा एटू टू खरी अलिमेंट डेखांगे के ओहो नोन जीरू है धन किसे फॉलिउंग रोभ नू रू आर्टू अंट लोगे जे तो अद आप ए टू डू ट् ंहीं तक से रो ननों इंट्रेंज कर ले जावे ताके हुण आपना सेकेंड डागनल डागीunu किया नाउं जीरो मैं ज्यूड़ और अपनद में जीरो प्रक्ष। नो 1 बनाया सीगा, उसे तरीके नाल, now we have to make A22 as unit element, unity बना मांगे, किस तरह, जे A22 दी जगा ते non-zero element होना आ चुक्या, A दी जगा ते 1 है, ठीक है, then अपानो कोई किसे रो नो, R2 नो A22 दीवाइड करना दी लोड नहीं है ठीक है, जे A22 दी जगा ते कोई non-zero element हो, 1 नहीं हैगा, then अपा following rows नो watch करांगे, ठीक है, if any following row have 1 below A22, पहला अपा निगाल किती सीगी, कि A11 दे नीचे किसे भी row दे विच जे 1 होना, तो उन्हों interchange कर लाँगे, similarly यथे भी अपा उसे तरीके नाल चलांगे, कि जे A22 दे नीचे किसे row दे विच 1 है, मतलब second element 1 है, ताप उस row नो R2 नल interchange करांगे, ताकि अपना A22 एजड़ा unit element बन जावे, if any following row do not have 1 below A22, तो या अन्रखना कोई right ते, जा कोई अगे पिछे किती नहीं देखना पाने, सिर्फ अपने A22 दे below दे विच देखना है, कि जे A22 दे below दे विच, मतलब following rows 3rd row, 4th row दे विच second element दिगल कर रहे हैं, कि जे following rows दे विच second element 1 है, ता उस row नो interchange कर ले आ जावे, बट जे following rows दे विच A22 दे below ते, meaning second element 1 नहीं हैगा, किसे गोड़ भी नी 1, if any following row do not have 1 below A22, then we must have divide R2 with A22, ठीक है, कि जे किसे following row दे कोड़ 1 नहीं हैगा, then किसे row नो interchange नहीं करना पाने, then एस case दे विच अपा R2, हुण R2 दे विच second element नो 1 बढ़ाण दे लाई, जे नीचे किसे कोड़ 1 नहीं हैगा, then अपा R2 नो A22 नो divide करके 1 बढ़ाँगे, A22, यह भी हो थे non-zero element है, 7 आता, 7 थे, 3 आता, 3 थे, minus 5 थे, minus 5 थे, वो से element नहीं है डिवाइड करना, जो मैं दबारा तो एस step नो एक वरी revise करदा, कि अपना A22 second diagonal element है, non-zero है, okay, good, जे नो 0 है, then following rows नो, जीदे कोड़ second element non-zero होए, उनों interchange करांगे, advise किया, जे किसे row दे विच बान है, तो दे नो नो interchange कर ला जावे, फिर अपन विथे A22 नो unity बनाओन दी लोड नी, ओ अलरड़ी unity बन चुक्या, हाँ, जे किसे कोड़ non-zero सी, ता non-zero नो interchange कर लिया, फिर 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 तो step ते आए, कि जदो A22 non-zero बान चुक्या, होड़ा अपना प्रोसेस किया है, A22 नो unity बनाओन दा, जे A22 already unity है, then A step भी लगावन दी लोड नहीं है, A22 unity है, तिन अप आग्गे फर्दर चलांगे, जे A22 A22 अपना non-zero है, बट 1 नहीं हैगा, then following rows दे विच जे 1 है, ता ओस row नो R2 नो interchange करांगे, जे following rows दे विच किसे कोड़े 1 नहीं है, then अपना A22 नाड ही R2 नो divide करांगे, meaning second row नो A22 element जेड़ा भी होथे, विजिबला A22 element non-zero है, ओधना डिवाइड करांगे, सिर्फ non-zero element होथे, जेड़ा भी हो रहा है, ओधना डिवाइड करांगे, जो एस तरीके नाड़ा अपने कोड़े R2 दे विच जदो A22 नो A22 नाड डिवाइड किता हो थे वानबान जेगा, बाक्कि ओस R2 रोदे जेड़े भी element ने, उनना नो उसे तरीके नाड़ा A22 दे डिवाइड करदो, जित्थे के ते completely डिवाइड होंदा हो डिवाइड करदो, जो भी integer बाच रहा हो, राइट आउट करदो, आफ्टर गेटिंग 1 एट प्लेस ओफ A22, आउट वी हब टू मेक अल एलिमेंट से जीरो, बिलो एड अबव A22, दिखो इथे तोड या बुक्स दे जडिया प्रॉब्लम्ज ने, उननना नो उसे तरीके गिता गया, आपने लिनेर इंडिपेंडेंट वाले चेप्टर दोणे, जदो आइगन वेक्टर, आइगन वेल्यूज पता करांगे, आपने उसे चेप्टर दे बिच भी एही मेथड लगांगे, इसे लिए मैं कहा रहे हैं कि एस तरीके नाल कर लो, काफी और वाले चेप्टर दे बेच आपानो, अब दोबारा तो सिखन दोोंने, सिरफ ए ही मेथड अप्लाई करांगे, ठीक है जी? सो मैं शिच्थ स्टेप्टे आरहा, कि जदो आपना एटुट आइलेमेंटा जड़ा, बन बन चुकिया, नव वी हवड तो मेक, आल एलेमेंट से रो, तो बिलोव और भव एवान एटूटू क्योंकि हुन अपना एटूटूटू बान है तो अपना एटूटूटू है मीनिंग सेकेंड रो है जड़ी हुन एपाइवट रो बन चुक्किया है की रो बन चुक्किया है इत्थे आंदे हो कि अपने आर्टू ते कोई उप्रेशन गाहेगी तो अपने आर्टू रो नूँ पंट्रो मन्दे हुए आर्टू नू सूतेबल एलिमेंट न आड़ एत्थे में वड़ शुतेबल एलिमेंट न आर्टू जड़ी हुज खराए विद्मेंट तो रो नल मुल्टिकलाई करांगे बाक यंदे विच एड या सब्ट्रेक्ट करांगे अकॉर्डिंग तू ओधा सिंबल जेड़ा विधे सेकंड रो अधे या उस सेकंड एलिमेंट है रो दा सो इत्थे अपने ओसे तरी के नाल फर्स्ट स्टेप देन आल उसे प्रसेस वांग अपने इत्थे सिर्फ चेंज की किता कि जड़ी आर्टू अपनी सेकंड रो है उन्हों अपने पाइड रो बनन्या उदे उपर को उपरेशन लाना आर वान थे आर थरी ते जड़ी आर फू नो suitable element नो multiply करके जिसतरा में कर रहा है कि मानलो थर्ड रो हो दे वेच्छ 5 प्या ता अपने आर तो नो 5 नो multiply करना हो थे माइनस करता है यह multiply करके operation के लिखे है जाओ का R3 equals to थर्ड रो थे operation का रहे है तो R3 equals to R3 minus 5 times R2 क्योंकि होने अपने चब्बी या की आज़ी हो second row कोड़ या तो अपा second row नो multiply करके अड जा स्ब्रेक्टर हो रहा है हाँ जो थे माइनस 5 प्यान दा तो operation के लिखे है जाँ दा R3 equals to R3 plus 5 times R2 ते आ नक्यों अपा multiply सिर्फ पाइवट रो नो ही कर साकते या suitable element नो बाकी रोज नो नो नी ठीक है जी बाकी रोज दे विचो था कोई suitable element नो multiply करके रो add या subtract किती जाओगी जो नेक्स्ट की है हुन अपना के जोदो अपने A22 दी जगा ते नौन जिरो element बना लेया उधी जगा ते वान बना लेया उधे नीच्चे ते उपर 0s बन चुकिया ने उस्तो बाद आमांगे matrix दे 3rd diagonal element दे मीनिंग के A33 दे सारा प्रसेश जो ए 1-1 दे लई सी जो ए 2-2 दे लई सी वो हुन A33 दे लई या हुन 3rd diagonal element नो अपपा देखांगे कि वो element जड़ा ओ 0 आ रहा या या नौन 0 आ रहा जो जे 3rd element आ अपना 0 है ता पाउसे तरिके नाल किसे following row नो R3 नाल interchange करांगे इफ A33 is 0 देन वी हब to interchange any following row, following row दा मतलों किसे हेठा वाली row नाल interchange करना कदे भी किसे अबावरो नाल ना करियो सो हेठा वाली row नाल interchange हेठा वाली row जीदे विच भी 3rd element नो जीरो है इभी कलो ही सेम कि जे किसे following row देकोड 3rd element नो जीरो है ओनु अपाने R3 नाल interchange करना ताके A33 जगाते नो जीरो है जे जे A33 जगाते अलड़ी नो जीरो है देन अपानू no need to interchange any following row दा R3 पिर किसे R1 नाल interchange करना ता लोड़ी ने अपना purpose ही है सीगा कि A33 जडा वो non-zero जेवे ठीक है So A33 नो non-zero बना होनतो बाद होणा अपाने A33 की देखना unity element बना होणा अपना A33 non-zero ता बने चुक्या अपना A33 की होना चाहिदा होना unit element वो किस तरह बनेगा बिल्कुल सेम प्रसेस जदो A33 non-zero element बाने चुक्किया जे वो unity है then उसे तरीक के नड़ में already unity है जे A33 दीएगा ते बन पया then फिर किसे रोनल इंटरचेंज कान दिलोड नी अपने डिवाइड करन दिलोड नी अपने ड्रेक्टली elementary row transformation वो यूज करांगे बट जे A33 non-zero है बट यूनिट नहीं हैगा then दो केस बन देया कि किसे फॉलिंग रो दे विच्च A33 दे नीच्चे meaning किसे भी फॉलिंग रो दे विच्च थर्ड एलिमेंट जेडा J1 है ता उस रो नू R3 नल इंटरचेंज कर लेणा यह ही advice होगी कि already जे किसे रो दे को ले थर्ड एलिमेंट बन है ता उनू R3 नल इंटरचेंज कर लो अपन्न डिवाइड करके ओ fractions नाओन ताके बारबर LC मगरा ना लेना पवे जे किसे फॉलिंग रो दे विच्च थर्ड एलिमेंट बन नहीं है गा दन अपना हुण R3 नू A33 नल डिवाइड करांगी यह गलतिया आंचर रखे हो जेड़ा एलिमेंट अपने कोले प्या पॉदी जगाता ही ता वन मुण होना ता उसे नल डिवाइड करदाऊंगे रोनू R3 देवेचे A33 नल R2 देवेचे A22 नल R1 देवेचे A11 नल कित्ती सीगी ठीक है? सो जे किसे following row दे कोले 1 हुवे ओसे अलिमेंट दे बिलो ते ता उनू इंटरजेंज करलांगे अधरवाइज आपा ओस रो नू उसे अलिमेंट नल डिवाइड करदांगे जित्ते आपा वन मुण होना चोना है सो अपना A33 element 1 बन चोक्या 9 0 सी गा 1 बन चोक्या सो अफ्टर गेटिंग 1 अट प्लेस अफ A33 नाव वी अट तेकिं थर्ड रो एज पाइज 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 नहीं लगाया जाएगा बाकी रो उस दे विच अपरेशन लगाया जाएगा सो नौ वी हब टू मेक ओल एंट्री बिलो एंद अबब A33 아닌 मैंग वो थे 1 सी तो इस थर्ड एलिमंट वान जड़ा सी थर्ड रो था थड़ एलिमंट वान बन चोक्या इदे बिलोव आते अबव देविच ओपरेशनल लगा मांगे जथे किते नौन जिरो अलेमेंट सी उधी जग अथे जीरो बना मांगे जए किसे रोधे विच बिलोव याँ बव आर थरी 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 थे विच अर थर्ड रोव जड़ी अपनी ए थरी थरी है झाहिए एलिमेंट सी हीगा उन्हों छुअ सी बना याँ सी ओप्र दे निच्चे जए किते जीरो हाँ किसे रोधे विच पोune गवाँ जिप पहली रोधे विच दुजी रोधे विच चौत्छी रोधे विच याँ किसी हो रोधे विच जने नौन जीरोऑ बिच एड या सब्ट्रेक्ट करांगे according to elements जेडे भी elements दे symbols नेगे ठीक है जी एसी तरीक के नट आपा next further जामांगे so on करांगे continue एसी प्रसेस नू कि जे a44 होए 4th row दा 4th element होए उनू देखो कि वो 9-0 है then okay, जे 9-0 ना होए ताकि से following row नू आर 4 ना इंटर्जेंज करांगे ताकि वो 9-0 बन जेवे जदो उत्थे अपने कोड़े 4th row दे 4th element दे विच 9-0 बन चुक्या then उत्थे उनू 1 बनाँगांगे 1 बनाँदे ले वी उससे तरीक की नट कि जदो होए 4-4 दे बिलो दे विच किसे row दे कोड़े बान है ता उस row नू इंटर्जेंड कर लो जे नहीं है ता आप आर 4 नू ए 4-4 ना डिवाइड करांगे and so on then we are taking R4 as private row की row then R4 नू किसे suitable element ना multiply करके बाकि above rows अते below rows दे विच add या subtract कीता जाओगा according to elements the sign दे ना so इस तरीके नड़ अपना finally किथे पहुंच जाँगे कि 1st row दा 1st element 1 है ज़िए उदे नीचे 0s बन चुकिया ने second row दा 2nd element 1 है उदे नीचे दे उपर 0s बन चुकिया ने third row दा 3rd element 1 है उदे नीचे दे उपर 0s बन चुकिया ने एसे त्रिकेनल बाक्की रोज दे बिच भी अपरेशन लगाया जाएगा, तो इस त्रिकेनल अपने कोले मैट्रिक्स है जड़ी, ओहो, आइडेंटिटी दी फॉर्म दे बिच आ जाएवेगी, तो अधे की होएगा, मोसली सम्स दे बिच की होएगा, अधेकोले, कोई सम्स दे विच पोरी दी पोरी रो, जिरो बढंगी, ओके? Then, जेरो रोज नू डिलीड कर दे होएग, जिनदी होएगी नौन जेरो रोज बाचरे याँया ने, तहां दे हो, जिरो रोज नू छड़दे होएगी जिनदी होएगी 9 method Ox t. जोदो ओधी at least एक entry 1 है मालो जो में पहली रो है ओधे विच 1 0 0 0 कुछ भी है 1 ता है नॉन जिरो है ता हुँ अपना नॉन जिरो वेक्टर नॉन जिरो रो वेक्टर गिने आ गया नॉन जिरो लीनेर इंडिपेंडेंट रो वेक्टर गिने आ गया यह थर्ड रो होगी नॉन जिरो रो होगी तो इस मेथड तो बाद अपलाई करन तो बाद की देखांगे आपा के जिन नहीं भी नॉन जिरो रोज ने number of नॉन जिरो रोज is called rank of matrix तो ए मेथड दर आ ही अपा एक लिए एक ग्जमपल करदें इते non-zero है, okay, then A1, 1 नो 1 बना मांगे, 1 बनाओन देली, उदे बिलोव ते किसी row दे विच देखो, तब बनता नहीं है, जे किसी ते 1 हूंदा बिलोव रोव ते विच, then आप उस row नो ए-R1 रो इंटरेंज कर लेंदे, सो जिस तरह में तो नों पहला नस्या भी गा कि जै टिवाइड और कोई हे इंटीजर बाच दा है जिम्हा प्नेमे शीडे जगे आपने यहां निया करते हैं कि बखकी रोज़ दे विच्च एंवन वन दे बिलोग दे जी रोज़ बढ़ा मांगे जतने जी नॉन जिरो रपरेशन करूआ जी रोड नहीं जितने नॉन फिर्ट करेंगे अपने कि नॉन खिमों में थैसे और नॉन टेन कि नॉन वन जी करांगे वहां ठीक तो ठ यह सी आपनु थरी जगह ते जीरो बिढूँन दे लएइ अपकी अलग करांगे के R2 दे वेच्छ 3 आया ता 3 नहां मल्टिप्लाई करके पहली रोन्स करलांगे जे है माइनिस 3 हन्दा ता R2 दे वेच्छ एड़ कर दे पहली रोनु तो opposite जला ना जो plus है ता minus करो suitable element ना multiply करके जो minus ही गा ता plus करो suitable element ना multiply करके तो हुण इते operation की लिखा जाएगा operation नो त्या नल दिखो R2 दे विच 3 है ता R2 equals to R2 minus 3 times R1 R3 दे विच 7 है ता इते 7 ना multiply करके minus करलांगे operation की लिखांगे R3 equals to R3 minus 7 times R1 सो हुण अपने फर्स्ट रो दे विच बान है उदे नीचे 0 ज़ बना लेया हाँ इभी गलत या नखो के जड़ा operation अपने एथे सोच रहे है उपूरी रो ज़ लगेगा ठीक है अपने एथे 0 ज़ बना बाक्की रोज दे विच कुछ भी बन रहा जो जस तरह दे वी element बन रहे है उन्हानों सेम एज लिखी चलो जमें एथे अपनी पहली रो सी की 1 4 by 3 1 by 3 अथे 2 by 3 यता पाइब रो जो यता कोई operation लगाना नहीं अथा अपने सेम एज लिख ले 1 4 by 3 1 by 3 अथे 2 by 3 बाक्की रोज ते उप्रेशन लगा मांगे सेकंड रोज जटा पहले element सी 3 उन्हों जदो फस्ट रोज पहले element 3 ना multiply किता माइनस किता तो तो जीरो बना गया एही उप्रेशन अपना बाक्की एलिमेंट्स थी भी लगूगा R2 दा सेकंड एलिमेंट सी गा अपना 2 सो हुन 2 दे विचो अपने 3 ना multiply करके फस्ट रोज दा सेकंड एलिमेंट माइनस करना corresponding element जड़े भी ने ठीक है जी सेकंड एलिमेंट चो सेकंड थार्ड चो थार्ड फॉर्थ चो फॉर्थ ठीक है तो दे विचो 3 ना multiply करांगे 4 ना माइनस कर दांगे तो 4 ना multiply करांगे 3 कैंसल हो गया 4 बाची करा 2 माइनस 4 ता माइनस 2 बनेंगे एक calculation बहुत easy है simple है तुसी almost पहला किती होई है so math adjust दो अनुए थे operations नू ते अनुट अनुट लिखन नू कह रहे है जेड़े भी operation तुसी सोच रहे हैं वो पूरी रो दे उपर लगेंगे ते अनुट अनुट करना कोई भी plus या minus दी भी mistake नहीं होगा नी so similarly अपने को थर्ड रो सी होदे विच्छ फस्ट अलिमेंट 7 सी अपने ते सोच आजी है कि 7 चो 7 माइनस करांगे वो 7 फस्ट रो देगा फस्ट रो देगा फस्ट नू 7 नू 7 नू मुल्टिपला ही करांगे फोर वै त्री रफ कमच कैल्कुलेशन करो जो भी कैल्कुलेशन आ रही है यह अपना माइनस टू है बिल्कुल सेम उसी तरीक के नाल होना अपना ये टू टू देखांगे के जे नॉन जे जीरो था नीचे वाली किसे रो नू इंट्रेजिंज करांगे एथे नॉन जे नॉ नीचे वाली किसे रो देवेच र थरी देवेच वन नहीं है गा दन आपा आर्टो नू एट्टू तो ते ही डिवाइड करांगे एट्टू टू किया माइनस टू है ता अउन आपरेशन की लिखा जाएगा आर्टू इकोल्स टू आर्टू एंटू एंटू वन ओवर माइ एलिमेंट्स देविच सो अपना यह थे फस्ट ड्वर दे विच Milton नहीं हुआ पेरेशन लगो मा मेंट-ठाट खरग भीज़ेवेच नहीं होटरो करांगे गारेदाू त्मर्ट फर्ष्ट जू आडब शुले में साज़ेवेच ज Obviously in the next row मृसर ना है। आड पारेशन नहीं ह आपा 4 by 3 ते multiply करांगे वो थे plus C ता इत्थे minus करलांगे so R1 equals to R1 minus 4 by 3 times R2 उसे तरीक के नालओ थर्ड रो देविच तो अटिकोल माइनस 10 by 3 है ता second row नो 10 by 3 ते multiply करांगे बट इत्थे minus C ता add करलांगे second row नो 5 रो नो so operation की right out करांगे R3 equals to R3 plus 10 by 3 times R2 एस तरह करन तो बाद बट इकोल की बन जएगा कि जड़ा second row था second element वो 1 बन चुक्किया उदे नीचे उपर 0s बन चुक्किया नहीं हुन अपा माँगे जी third element वाल third diagonal element वाल जे ए non zero देन ओके जे ए zero था किसे falling row नो इंटरेंज करांगे falling row जेड़ी वी R3 तो नीचे हुएगी तो यहां समझ दे बिच जे नहीं है कि ये non zero है ये zero है then एथी stop करदांगे सामनो जे एहे non zero element है then एथी जगा ते वान बना माँगे वान बनाओन दे लई जे ता नीचे किसे रो दे गोले बनाँए then ओके ओसो रो नाल इंटरचेंज करलांगे थर्ड रो नू जेस तरह एथे नीचे कोई रो ही है नी then अपने ए त्री त्री त्यगा ते वान बनाओन दे लई R3 नू ए त्री त्री नाल ही डिवाइड करदांगे ए त्री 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 की है थर्ड रो दे विच पर बाकी रोज दे विच ऑपरेशन लगेगा ताकि आपप 1 दे बिलो या अबब जीरो बना लेए सो अपने सम दे विच की है सेकंड रो दे विच थर्ड एलिमेंट तो अल्रेडी जीरो बनाओन दे लोड नी सिर्फ फस्ट रो दे विच जीड़ा थर्ड एलिमेंट को नौन-zero अथा उधी जगाते जीरो बनामांगे शूटेबल उपरेशन नूँ यूज करके शूटेबल उपरेशन की है के फस्ट रो दे विच थर्ड एलिमेंट आपने की बान चुक्किया वन ओधे बाब वते बिलो जीरो आ जे फोर्थ रो हुंदे अपा फोर्थ रो दा फोर्थ एलिमेंट पे एक दे ओधे अप कंटीनू कर दे अही स्टेप बट अपने को ले थे तिन्नी रोज ही गियां सिर्फ नौन जीरो रोज नू देखवाई थे तिन्नों ही रो नौन जीरो आ रहे हैं तो रैंक ओफ मेट्रिक्स किया गया थ्री एक अग्जम्पल हो रहा है एदे ओपरेशनस तुसी अपने आप वाच कर लड़े हैं बहुत इजी सिंपल प्रोसेश रही जड़ा भी तो अनौन उपर बाब मेट्ड डिस्कस किता उसे रही स्वालव करवाई गया थे तो इसलिए विच मैं बलकु लास्ट थे आना कि परेशनल गाया थी निच्चे जिरो बनाउनली सूटेबल अपरेशनल आया थी एद ता फॉलो करन तो बाद थर्ड रोदा थर्ड अपने को लो किया है जीरो है निच्चे ता कोई फॉलोंग रो है नी ठीक है तो अपके से नौन जीरो एलिमेंट वाली फॉलोंग नीचे परेशनल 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 जो रो होगी ये वैनिश, सो अपने कोल नंबर आफ नॉन जीरो रोज किनिये बाज़ियाने दो, तो ये थे मैट्रिक्स दा रहेंगा जड़ा, दो होगा, सो अजदे इस टॉपिक दे विच आपने मैट्रिक्स दा रहेंग फाइंड़ा करना सिख्या, बाइ यूजिंग एलिमेंटरी रो ट्रांसफर्मेशन्स, तो काफी ज्यादा प्रेक्टिस करे हुए इस मैफड़ दी, तो उसी प्रीविएस टॉपिक दे, बाइ यूजिंग देटर्मिनेंट वाले दी, सिर्फ उनना इस तरीके न बहुत बहुत इजिली बाइज वाले जालोड कर सागते हुए जिनने भी सामसी, जिते बिच देखी सिंपल मैट्रिक्स दे लिया, ओ दियां एंटरी इंटरी जियां, इसे भी और दी दिया, इंटरी दिया, बाइ यूजिंग देखी अगे जरूरत होएगी, तो इनो त्यानल सिखो, कोई प्रोब्लम हो दिया, कोई किते किसे स्टेप देपचे को समझ नहीं लग रहे है, या कोई से उपरेशन देपचे, then you can ask.